हालो फ्रेंड्स तो आजना आ वीडियो शेशन मा तमारू हार्दिक स्वागत छे तो आजनो वीडियो शरू करता पहला आज तमने कई दो क्या आनी पहला आपणे घणा बदा वीडियो बनावी चुकेला छी है 300 प्रेश्णोंनू सोल्यूशन करी नाथियो चे तो ए वीडियो शनो जोया होई तो पहला एज जोई ले जो आने त्यार बाद आ वीडियो जोवानी शुरुवात कर जो आपणे पहुची गई आछी ये 301 मा प्रेश्णा उपर 301 मा प्रेश्णा आपणी समक्ष आविग्यो चे भारत मा सव प्रथम कई मजित बंधाई हती तो भै तमने खवर होवी जोये भारत मा सव प्रथम धाई दिन का जोपडा जे अजमेर खाते आवेली छे ए सव प्रथम मजित बंधावामा आवी हती याद राग जो भै अजमेर खाते धाई दिन का जोपडा नामनी एक मजित आवेली छे एम पन पूछाए भारत नो सव थी उच्चो गुम्मट वालो भव्य दरवाजो कई हो छे तो भाई भारत न वाद करिये आने एम ए सव थी उच्चो गुम्मट वालो भव्य दरवाजो कोई होई ने तो ए बुलंद दरवाजो छे कई दरवाजो छे भाई बुलंद दरवाजो छे फतेह पूर सिक्री मा आवेलो छे क्या आवेलो छे फतेह पूर सिक्री मा आवेलो छे कौने बंधा आ द्रविड स्थापत्य नी शेली वो वरणावो तो वर्गाकार शेली विमान शेली मंडप शेली गवपुरम अने सयुक्त स्तम्भोन प्रियोग थी मंदिर नू समगर ढाचो एक परिसरम उच्ची दिवाल थी बांधेलो होई छे तो आचे द्रविड कुलनी स्थापत्य शेल द्रीनी मात्रन मात्र वात बराबर आगलवधिये द्वारकामा आवेल शंक्राचार्य नो मट क्या नामे उळका है छे भै द्वारकामा शंक्राचार्य जी द्वारा स्थापी देक मट छे जेनू नाम छे शार्दापिट परोबर कई पिट शार्दापिट नामनो मट क्या आवेलो छे भाई तो द्वारका मा आवेलो छे चौल समय मा मंदिरो कई शेली मा बन्या हाता तो द्रवीड शेली मा चौल समय मा द्रवीड शेली मा भाई द्रवीड शेली मा शू बन्या हाता मंदिरो बन्या हाता खास या द्रग जो पंच महाल क्या आवेलो छे तो पंच महा तो पंच महल छाने ए फतेहपूर सिक्री मा आवेलू छे क्या आवेलू छे फतेहपूर सिक्री यान फतेहपूर सिक्री पासो क्या आवेलू छे उत्तर प्रदेश मा आमेने उत्तर प्रदेश राज्य लागू पड़े छे दिल्ली दिनजीक थाई पनच महल क्या आवेलू छे फतेफपुर सिकरी उत्तर प्रदेश पासे आवेलू छे खास यात रग जो तो बुलन दर्वा जो इत्या आधे छे एटले खबर पड़ी जय विजो एक फतेफपुर सिकरी उत्तर प्रदेश मा आवेलू छे तो बुलन दर्वा जो पन क्या आवेलो छे उत्तर प्रदेश मा मौधेरा नू सूर्य मंदिर लगबग क्या वृत उपर आवेलू छे बांधकाम कोणे पून करावेल छे तो सिधराज जैसी ए आरुद्र महालेईनु बांधकामनु कारिय पून करावेल छे तो शरू कोणे कराव यूथू मुल राज सोलंकिये शरू कोणे कराव यूथू भैं मुल राज सोलंकिये नुरुत्य करता शीवनी कास्य मुर्ती एटलेके नटराज क्या समय दर्म्यान बनावामा आवेल छे तो बैं नुरुत्य करता शीवनी कास्य मुर्ती एटलेके नटराज ए चोल काल दर्म्यान बन्धावामा आवेलू द्वारका मंदिर नी विशेश ताशू छे तो द्वारका मंदिर छे ने चा माल नू शिखर छे चा माल वाला विशाल मंडपो छे ने साइट स्तम्ब छे बाई आयनी खास यत चे चेने जगत मंदिर तरीके ओलखवामा आवे चे एपन वाला मित्रो भूलता नई हाँ बुडियगम तो होई तो लाइक कर जो शार कर जो कमेट सक्षन मा कमेट कर जो शंक्राचारिये स्था पेलो शार्दा मट क्या जिल्लाम आवेल चे तो गुजरत राज्यम आवेलो चे तो खबरत चे शार्दा पीठ शार्दा मट येनू नाम चे आना जे क्या आवेलो चे देव भूमी द्वारीका खाते गुलाल क्या वरुक्षना फुल माथी बनावा मा आवे चे तो पलाश नामना फुल माथी गुलाल बनावा मा आवे चे भाई भारत मावानो जलमार्ग शोधक कौन हतो ते क्या देशनो वतनी हतो तो भारत मावानो जे जलमार्ग चने ये शोधनार वासकोद गामा हतो कौन हतो वासकोद गामा न जे क्या नो हतो तो पोटुगल नो हतो वासकोद गामा ने क्या हिंदी खलासी नी मदद करी हती तो भै वास्कोद गामा ने आपड़ा भारत ना एक खलासी महमद इब्द मजीद परोबर महमद इब्द मजीद नमना खलासी ये मदद करी तिया पचे न गुजरात ना कच्छना कांजी मालम पन मिल्या हाता भै एपण एक याद राग जो आया बले न थिया एपू परोबर एपण कोने मल्या हाता वास्कोद गामा ने ए समय मल्या हाता आने चल्मार्ग बतावा माटेनी वात ने करी हाती सूरत आयवा था ने सौप्रतम क्या गुड़ाना भै सूरत गुड़ाना था वास्कोद गामा भारत ना क्या बंदरे उतर यो हतो ने त्याना राजा कोन हाता वास्कोति गामा छंब में सौप्रत मां तो कालि कट बंदरे उतर यो हतो त्याना राजा नू नाम तो बंदर नू नाम कालिकट अना राजा छे जा मोरीन इंगलेंड मां ब्रिटिस्ट इंडिया कंपनी नी स्थापना क्या रे थे तो इस्वीशन शोड़सो मां 1608 मा सूरत बंदर परोबर 1608 मा सूरत बंदर पौँचियो हतु परोबर हेक्टर नामनु जहां जहतु कया नामनु हेक्टर नामनु जहां जहतु इस विशन 1757 प्लासी नु युद्ध कौनी वच्चे थयो हतु सिराज उद्धोला अने रोबोट कलाई वच्चे इस विशन 1757 प्लासी नु युद्ध कौनी वच्चे थयो हतु तो सिराज उद्धोला अने रोबोट कलाई वच्चे 1757 प्लासी नु युद्ध थयो हतु इस विशन 1764 मा मीर कासीम अने अंग्रेजो वच्चे कयो युद्ध थयो हतु तो इस्विशन सत्तर सोन चौन सट मा मीर कासीम अने अंग्रेजो वच्चे बकसर नू युद्ध थयू हतू कई युद्ध थयू हतू भैं? बकसर नू युद्ध थयू हतू कोनी कोनी वच्चे तो अंग्रेजो अने मीर कासीम वच्चे प्लासिनु युद्ध सिराज उद्धूला अन्य रोबोट क्लाइव अंग्रेजो तरपती कौन लड़तू हो तू रोबोट क्लाइव लड़तो हो अंग्रेजो साथेना संघर्ष पछी फ्रेंचों पासे छेवटे क्या वेपारी मतको रहिया हता तो भै फ्रेंच लोगों पासे माहें, चंद्रनगर, पोंडेचेरी, यनम अन्य करेल कल परोबर आटला विस्तारों फ्रेंचों पासे रहिया हता भारत मा सवप्रथम अन्य सवथी छेल्ले कई उरोपियन प्रजावी हती तो भै सवप्रथम पोटोगीज हो आवा वासकोद गामा हायोने हाव प्रथम तो आव वासकोद गामा पोटोगीज प्रजाती नो हतो आन्य छेल्ले कोण आवा स्पैनीश आवा यूक के वामा आवे स्पैनिश लोको भारत मां गुडाना हता भाई एपने कई याद राक जो फरी फरी वार एक वीडियो चालू होए ने तमने वमारे याद कराओ पड़े क्या भाई लाइक करता जाओ शेर करता जाओ ए व्याज भी नती अगाव थी लाइक करी दे जो वाला मित्रो गॉलंबस क किया नो हतो तो इटाली नो हतो क्या अंग्रे जे जहागीर पासे थी सुरत मा स्थापवा सुरत मा कोठी स्थापवा नी परवांगी लीधी हती तो सर टॉमस रोए भाई तो रोबर सर टॉमस रोए जहागीर पासे थी सुरत खाते कोठी स्थापवा माटे नी परवांगी म पुर्वक परवांगी आपी दीदी प्लासी नू युद्ध क्यारे थाई प्लासी नू युद्ध क्यारे थाई युद्ध क्यारे थाई प्लासी नू युद्ध क्यारे थाई युद्ध क्यारे थाई युद्ध क्यारे थाई प्रश्यानिक, ये लिएक फालासीरी अरियो जहा सत्यारी मैं गिद्स confident प्लासिनों युद्ध पूरुद्यू नेना रिजट स्वरूपे मिर्जाफर ने बाई कोने मिर्जाफर ने बाई बंगाला नो नवाब बनावा माई बाई मिर्जाफर नो विरोध बाद कौन बंगाला नो नवाब बनियो तो मिर्कासिम बनियो बाई मिर कासिम मिर जाफर ना विरोध बाद बंगाला नो नवाप कोण बन्यो मिर कासिम बन्यो बरबर कोने सहाई कारी योजना भारत मा दाखल कड़ी तो बै वैलेस वी सावे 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 हुँ खावे तो खावे सावे ब्रोवर एम याद राखो तो याद रेश है कोने सहाईकारी योजना भारत मा दाखल करी तो लोड वेलेसली द्वारा सहाईकारी योजना क्या दाखल करवा मा आवी भारत मा रेलवे नी शुरुवात कोने करी हती तो भारत मा रेलवे नी शुरुवात डेल हाउसी कोना द्व द्वारावाई भारत मा रेलवे नी शुरुवात थाई हती परबर तमने कारिक या देशे 16 एप्रिल अधार सोने 53 आजु बाजु बाई अधार सोने 53 आजु बाजु मुंबई थी थाणा वच्चे रेलवे नी शुरुवात कोणे करी हती डेल हाउसी ये करी हती भारत मा रेलवी नी शुरुवात क्यारे थाई तो आगडी चापड़ चर्चागरी सोड एप्रिल सोड एप्रिल अधार सोने तेपपन मुंबई थी थाणा वच्चे मुंबई थी थाणा वच्चे बै कोनी कोनी वच्चे मुंबई थी थाणा वच्चे शेनी शुरुवात कर भारत मा आधुनिक टपाल पदधी कोने शरू करी हती तो भारत मा आधुनिक टपाल पदधी डेल हाउसी ये शरू करी हती भारत मा प्रथम त्रण उनिवसिटी नी शरू करी हती तो भारत मा प्रथम त्रण उनिवसिटी नी शरू करी हती ती भारतमा दाखल करिदी थी बाये। पर अबर कोणे तो लोड डेल हाुस यह खालसा नेती क्या डाखल कर देदी भारतमा डाखल करिदी थी हती। सहाcjęकारी योजन मिठा जेर जेवी योजन जनेकी वा माम आयावे चे सावप्रतम कौने सिखारी तो हैदराबाद ना निजाम द्वारावे सावप्रतम आ साहाइकारी योजना सिखारी वाम आवी ब्रह्म देश हाल मां क्या नामे ओलखाये चे ब्रह्म देश येटला हाल नो म्यान मार प्रदेश काईमी जमाबंधी नामनी मैसोली पद्धती कोणे अमल मां मुगी तो लाड कार्णी वलिस काको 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 याद राखवानों काको बरोबर काईमी जमाबंदी काईमी जमाबंदी काको कॉर्णी वॉलिस बरोबर लॉड कॉर्णी वॉलिस एम याद राखता जजो भाई किमके तोज तमने याद रेशे नहीं तर तमने याद रेशे जैने सहाईकारी योद नावे तो सावे सावे लॉडवेलेसली बराबर याद राकता जजो भाई आउनारी सपरधात्मक परिक्षामा उटुकुकुकु काम आउशें क्या गवर्नर जंद्रलना समयमा सती प्रथा प्रतिबंद काईदो अमल मा आवे तो विल्यम बेंटिक ना समयमा कोना समयमा विल्यम बेंटिक ना समयमा भै सती प्रथा प्रतिबंदक काईदो अमल मा आवे अमल मा मुकवा मा आवे क्या समाज सुधा रखे सती प्रथा नो विरोध करियो हतो तो राजा राम मोहन राये कोने भै राजा राम मोहन राये द्वरा भै सती प्रथा नो भ केलेवनी लेरी याचो ये शुरुवात करनार कोण हता तो लौड मेकोले हता ये पने कई याद राख जो भारत मा टपाल अने तार संदेशानी शुरुवात कई साल मा थै तो इस विशन अधार सोने चोपन मा आज थै प्रोबर एपन लौड लेलहाउसी द्वाराज करवा मा आवी हती ये पने कई याद राख जो कोना समय मा महसूल उग्राववानु काम कलेक्टर ने संपवामा आव्यो तो वारान हेस्टिंग्स ना समय मा भै महसूल उग्राववानु काम कोने संपवामा आव्यो भै कलेक्टर ने संपवामा आव्यो महसूल उग्राववा माटे स तो वारान हेस्टिंग्स द्वाराज सौबरतं कलेक्टर नी निमनुक करी हती भाई क्या अंग्रेज गवर्नर जन्रल ए कम्पनीना वहवट मा भारतियोंने स्थान आप यू हतू तो भाई विलियम बेंटिक नमना अंग्रेज गवर्नर जनरले कम्पनी ना वहिवट मा भारतियों ने स्थान आपियो हतु क्या अंग्रेज गवर्नर जनरले अदालत मा न्याय मांगवा आउनार ने पोता नी मात्रु भाषा नो उप्योग करवानी रजा आपी हती तो मने ख्याल हो जो ये भाई सती प्रथा नाबूदी माते नो काईदो कोने बार पैड़े हतो भाई तो विलियम बेंटिक अतले सारो ये वो अंग्रेज गवर्नर जनरल हतो येमपन काई शकाई सती प्रथा अठकावा माते नो काईदो क्यारे अमल माई वो तो इस विशन अधार सोने ओगन तीस मा अमल मा आवियो बंगाड मा क्या दुशकाड थी लाखो लोको भूख मरा थी मृत्य उपामिया हता तो इस विशन सत्तर सोने सित्तेर मा दुशकाड थी शेना थी भाई दुशकाल थी लाखो लोको भै भूख मराना कारणे मृत्य उपाम्या हाता इस विशन अधार सोने सत्तावन ना बढवामा दिल्ली ना क्या बादिशा है भाग लिदो हतो तो भै बादिशा नीवाद करियें तो बादिशा नू नाम चे बाधूर शा जफर पर बाधूर शा जफर इस विशन अधार सोने सत्तावन ना बढवामा दिल्ली नी जे गादी हती लेके दिल्ली थी तेने पै नेत्रुत्वनो स्विकार करिली थेलो हातो इस विशन अधार सोने सत्तावन ना बढवामा कानपूर मा कोणे आगेवानी स्विकार लिदी हती तो नानासा बने तात्या टोपे, वरबर नाना सहेब बेश्वा, अन्य तात्या टोपे ये भाई, कानपूर थी भाई, बढवानी आगेवानी स्विकारी लिधी, हाती, इस विशन अधारसो न सत्तावनना बढवामा बिहार मा कौने नेत्रुत्व लिधु हतु तो कुवर सी द्वारा भाई, कुवर सी द्वारा अधारसो शत्तावनना विपलवनू त्याया मने नेत्रुत्व क्या थी लिधु हतु तो बिहार थी लिधु हतु, इस विशन अधारसो सत्तावनना संग्राममा पंच महालना क्या लोकों ये अंग्रेजो सामे बढवा करियो हतो, तो नायकडा, परभर आगेवाने अंग्रेजो सामे संगर्ष करियो हतो तो मुखी गडबड दास पोते अधारसोने 57 संगराम मा आणन्द थी पोतानू शुके वै नित्रुतो सिकार्यू हतो इस विषन अधारसोने 57 संगराम मा प्रथम शहिद कौन हता तो मंगल पांडे कौन हता भै मंगल पांडे हता ये पन याद राकजू गुजरात मां श्विशन अधार्शन शत्तावन ना बढ़वानी शुरुवात क्या थी थैए हती तो अमदावादनी सात मी टुकडी थी थैए हती शिहोर खाते ख्यां भावेणाना शिहोर खाते भाई वस्वाट कर्यो हो वानु मानवा मां आवे छे इस्विशन 1817 ना बढ़वा मां बढ़वा खोरोए संदिशो पहुचाडवा क्या प्रतिक नो उपयोग कर्यो हतो तो सेनिकों माटे रोटी और प्रजा माटे कमल अबन्य प्रतिकोवनों उप्योग कर्यो आतो ओखा मंड़नी कई स्त्रीवोय इस्विशन अधार्शोने सत्तावनना बलवामा अंग्रेजो सामे लड़त आपी हाती तो वाघेर नी स्त्रीवोय बाई ओखा मंड़ प्रबर देभुमी द्वारका जुबाजुनों प्रदेश तमने आगेर स्त्रीवोय इस्विशन अधार्शो सत्तावनना बलवामा अंग्रेजो सामे जोरदार लड़त आपी दी थी आती फरिवार के वानू मान थाई विडिया गमत होय तो लाइक करो शेर करो कमेट सेक्षन मा कमेट करता जाओ आगल वधिये मोगल बादिशा बहदूर श आस्तरम्या अंतेव मृत्यू पाम्या अता इडर नजीक चादूप गामना लुक वे कोने आगिवानी हेठ़ अंग्रेजो सामे संगर्श करियो हतो तो इडर नजीक चादूप गामना लुक वे यामाजी कोनी यामाजी नामना व्यक्तिनी आगेवानी हेठ़ बलवो करियो इस विशन अधार्शो शत्तावनना बलवा समये लशकर मा भारतिया और अने अंग्रेजी सेनिकोनु प्रमाण लगबग केटलू हतु तो बाई भारतिय और अंग्रेजी सेनी कोनो प्रमाण च जेम एक एटले कैं च भारतिय जारे एक अंग्रेज आवु प्रमाण जोवा मलतु हाथू इस विशन अधार्शन 57 संग्राम मा नीचेना माती कोनो टेको मलियो नो हाथू तो शिक्षित वरग नो टेको नो तो मलियो शीक लोको नो टेको नो तो मलियो और गुर्खावो नो टेको मलियो नो तो इस विशन अधार्शन 57 संग्राम मा स्वाथंट स्वातंत्र संग्राम ना क्या नेता ये पोतेज पोता नी तलवार थी हाथ ने कोणे मा थी कापी ने गंगा नदी मा पधरावी दीदो हतो कुवर सी ये बैए आकार नामो करनार कोण हता कुवर सी हता जेने पोतेज पोता ना हाथ थी तलवार थी भैए पोतानो हाथ कापी ने गंगा नदी मा पधरावी दीदो हतो कुवर सी द्वारा आपराक्रम करवा मा आव ये हतो अंग्रेज लशकरना तोप मा राथी बेट द्वारकाना किलाने बच्चाववा कोणे अद्वितिय काम करियो हतो तो वाघेर स्त्रीवो ये बैए कोणे वाघेर स्त्रीवो ये काम करियो हतो अंग्रेजो जारे जारे तोप मारो करे तो आपड़ी आ वाघेर स्त्रीवो ये पलालेला गुदला लें जाए नही बोम ने ठारी देता था भै अंग्रेजो पन भै इना थी डरता हाता अविवस्तु बनी गेली चे आपड़ा गुजिरात नी या धरती पर इस विषन अधरसव सत्तावनना बढ़वा मा खानपुर्मा क्या आगेवा नो ये भाग लीदो हतो थाकोर जीवाआ बाये कोने भाग लीदो हतो इस विषन अधरसवाआ बढ़वानो तात्कालिक कारण श्यू हतो तो एनफिल्ड राइफल कार्तूस परोबर एन्फिल्ड राइफल कार्थूस एनु मोख्य कारण हतू कारण केमा डुकर और गाय नामास नो उप्योग थतो हतो युँ साबित मन करेलू छे अने एटला माटे सेन्यनी टुकडी ये भै सवप्रतम बढ़वा शरू करी दिदो हतो लशकरी मा अनुक्र में हिंदी सीपाई याने अंग्रेज सीपाई ने केटलो पगार मलतो तो भै हिंदू सीपाई ने साथ रुपया मलतो जारे अंग्रेज सीपाई ने एक सो पचास रुपया पगार मलतो हतो मंगल पांडे ये पोतानी राइफल थी मेदान मा कोने विंधी नागयो तो मेजर यूसेन ने बरोबर मेजर यूसेन ने अब है ठार पाड़े थी तो पोतानी गुळी थी भाई दादरा नगर हवेलीनु पाटनगर क्यू छे तो सेलवास छे दादरा ने नगर हवेलीनु पाटनगर कईू छे सेलवास दमाण ने दिवनु पाटनगर दमाण छे दमाण ने दिवनु पाटनगर पूछाई तो कईू छे भाई दमाण छे भारत ना क्या क्या राज्यनी मुख्य भाषा अंग्रेजी छे तो नागालेंड मिजोरम मेखाले अनग पुडुचेरी आटला राज्योनी मुख्य भाषा कई छे भाई अंग्रेजी छे एपने क याद राक जो हिंदी राश्योनी महासबा इंडियन नेशनल कॉंग्रेस निस्थापना कौने अने क्यारे करी हती तो सर एलन एक ओक्तिवियन व्यूम द्वारा 28 डिसेंबर अधार सोने पंचाशी सालवार याद रग जो अधार सोने पंचाशी मा अखिल भारतिये कॉंग्रेस एटले के हिं राश्योनी महासबा इंडियन नेशनल कॉंग्रेस निस्थापना करी हती कॉंग्रेस ना प्रथम अध्याक्ष नु नाम जणावो कॉंग्रेस ना प्रथम अध्याक्ष अता व्योमेष चंद्र बेनरजी अंग्रे जो द्वारा बंगाल ना भागला कई साल मा पाडवा मा आविया तो इस्विशन उग्णी सोने पांच मा अंग्रे जो द्वारा भै बंगाला ना भागला पाडवा मा आविया हता कोना द्वारा भाई बंगाला ना भागला पाडवा माएवा अंग्रे जो द्वारा स्विसन उग्णिसोने पाजमा फरिवार मित्रो चुईए बंगाला ना भागला कैसाल मा पाडवा माएवा स्विसन उग्णिसोने पाजमा पाडवा माविया ता बंगालाना भागला वक्ते कॉन वाइसरोई हतो तो लॉर्ड कर्जन वाइसरोई हतो वन्दे मातरम गीत कैं नवल कथा माथी लेवा माव यू चे अन्दे मातरम गीत चेनके आनंद मत ौन यू रचीता चे बंकिम चंद्र चतोपाद ज्याए बंकिम चंद्र चटो पाध्ये वंदे मा तरम गीत आनंद मर्ठ मा थी लेवाम आवेलू छे अने येना रची इता चे बंकिम चंद्र चटो पाध्ये कई साल मा अंगरे जों ने बंगाला ना भागला रद करवानी फरज पड़ी हाती कारण के भाई पछी भाई घणा बदा प्रश्णोंनु सर्जन छो एटले बंगालाना भागला जे पैडाताने यहने रद करिदेवा पड़िया हाता रविंद्र नाथ टागो औरे कई विध्याले नी शिर्वात करी हाती दादा भाई नवरोजी सुरंद्रनाथ बेनरजी गोपाल करोष्ण गोखले फिरोज शाह मेता अलोको मवाल वादी नेता तरीके उलखाता हाता क्या नेता हो राष्ट्य अंदोलन दर्म्यान मवाल वादी नेता हो तरीके उलखाता हाता तो दादा भाई नवरो जी होई, सुरेंद्रनात बेनर जी होई, गोपाल क्रुष्णा गोखले होई और फिरोज शा महता होई तो अबद्धा केवा हाता, तो अबद्धाई मवाल वादी नेताओ तरीके उलखाता हाता क्या नेता ये जाहाल वादी नेताओ तरीके उड़खाता हाता लाला लजपत राई बाल गंगाधर तिलक बिपिन चंद्रपाल अब दाई जाहाल वादी नेताओ तरीके उड़खाता हाता परोबर एपन येक याद राग जो स्वराज जमारो जन्मसिद अधिकार छे अने हुँ ते मेलवी नेज जंबीश आवकोने गिदू हतु तो बाल गंगाधर तिलक द्वारा केवाम आवेली वात चे बाल गंगाधर तिलक बोल्या हता स्वराज मरो जन्मसित अधिकार चे अने युँ मेलवी नेज रहिश कोने गनेश चतोर थी अने शिवाजी जयन्ती उत्सव नी उजवनी शिरुवात करी हती तो बाल गंगाधर तिलक द्वारा बाल गंगाधर तिलक द्वारा बै बाल गंगाधर तिलक द्वाराज गनेश उत्सव पर अबर शिवाजी जयन्ती उत्सव वगेरे उजवानी पत्रों नाम आवता है लाला लजपत राये शरू करा ये ला वर्तमान पत्रों नाम जहना आवो तो धी पन्जाब न धी प्यूपील आला लजपत राये द्वारा शरू करवामा आवेला बिवर्तमान पत्रों छे बिपिन चंद्रपाले शरू करेला वर्तमान पत्रों नाम जणावों तो बिपिन चंद्रपाल द्वरा वंदे मातरम वर्तमान पत्राने सापताहिक न्यू इंडिया शरू करवामा आव्यू हतु एपनेक याद राक जों बाल गंगाधर तिलक क्या हुलामणा नाम प्रसिद्ध थया हता तो लोक मान्य नादा मे प्रसिद्ध थया हता किया कॉंग्रेस अधिवेशन मा मवाल वादी अने जहाल वादी नेताओ अलग भाग पाड़े आता फाटा पड़ी गया था तो सूरत अधिवेशन मा, कया अधिवेशन मा? सूरत अधिवेशन मा इस्विशन उग्णिसोंने सात मा सूरत अधिवेशन थ्यू न्या मवालवादी अन्य जहालवादी बेनेतावना भाग पड़ी गया हता लखनो करार, लखनो करार कई साल मा ने कौनी वच्चे थया हता तो सूरत अधिवेशन उग्णिसोंने सोड मा कॉंग्रेस अने मुसलिम लिंग वच्चे लखनो करार थया हता सुभाष चंद्रबोज नो जन्म क्या थयो हतो तो कटक मुका में कटक एटले और इस सुभाष चंद्रबोज जी नो जन्म और इस सा कटक खाते थयो सुभाष चंद्रबोज क्या पक्षिनी स्थापना करी हती तो एमने फोरवर्ड ब्लोक नामना पक्षिनी स्थापना करी हाथी चलो दिल्ली जाई हिंद चलो दिल्ली जाई हिंद आ सुत्रकोण आइपू सुभाष चंद्र बोज द्वारा अपवामा आवेलू चे तुम मुझे खुंदो में तुमें आजाधी दूँगा तुम मुझे खून दो मेतुमे आजादी दूंगा आ सुत्रकोने पूसु भास चंद्र बोज द्वारा अप्पामा आवेलू छे आजाद हिंद फोज नी स्त्रीवोनी अलग लशकरी टुकडीनु नाम जणाओ तेनु नेत्रुत्व कोने करियु हतु तो जासिकी राणी कोनु गुलामणु नाम चे तो सुभास चंद्र बोज नु गुलामणु नाम शुचे नेता जी चे शुभास चंद्र बोज आजाद हिंद फोज मां उभी करेली लशकरी टुकडीनु नाम जणाओ तो सुभास गांधी नेहरु अने आजाद आवी टुकडियोना नाम चे ओक्टोबर ओग्णी सोने 43 मा भै सुभाश चंद्रो बोजे काम चलाव सरकार नी स्थापना करी हती कई जिग्याए सिंगापूर खाते वीडियो गम्यों होई तो एक लाइक कर जो शेर कर जो कमेट सेक्षन मा कमेट कर जो भै